हमने उनको कहा कि इप्तदा से ही जो बात हम कहते आ रहे हैं कि यह जो रियार्गनिजेशन एक्ट हुआ 2019 में यह हमारी नजर में अनकॉंस्टिशनल है हम सुप्रीम कोर्ड में गए हैं इस केज को लेके सुप्रीम कोर्ड के फैसले तक कमिशन को रुखना चाहिए था ताकि यह जो है उसके बाद जो आटकॉम होगा उसका उसके बाद इनको एक्डसाइ़ करनी चाहिए लेकिन वो कहने के बावजूद हमने इनको कहा कि यहाँ रियास्त excess करनी है वो इतनी शवाब तरीके से होनी चाहिए और ठास्परेर्ट होनी चाहिए ताकि रियास्त के लोग दुबारा जो है दोखा ना खाएं हमने इसे वह भी पूचा कि यह इन्फार्मल है कि अभी कमिशन का पुरा आये नहीं है हमारा यह है कि यह लोग इसके लाव पूर्ट पे गए हैं अगर यह तब भी आगे चाहेंगे के लिए कम इसको शफाफत से करें और क्योंकि वहां यहां वैसे भी जो है इंस्टूशन से और दिली के इंस्टूशन से खासकर पूरा इदबार अब तक बहार नहीं रहा है कि हमने जीएमियर से भी बात कि है कि उन्होंने कहा कि दोहजार प्रफीस तक को गौर्वर्मेंटा फिल्या नहीं कहता तो कोई डेलिमिटेशन नहीं होगी यह सारा अंकर्ण स्टूशन वाकी है और आज कि अगर आज की करते हैं फिर जब तो अभी इडी ने उनको समझ बेजा उनकी मा को पीडी पी अपना जवाब खुद देगी उसके में अरे में पूलेंगे नहीं को कैसे होगा वह हमने आपको रिदिन भी दिया इस पर सारी डिटेल है थांग्यों करेखे बाज प्रिया थांग्यों